नमस्कार मैं विनोद तिल की खेती में आपका स्वागत करता हूँ तिल की प्रजातियां तिल की कई प्रजातियां पाई जाती हैं जैसे की टाइप 4, टाइप 12, टाइप 13, टाइप 78, सेखर, प्रगयती, तारून, क्रश्णा, एवं भी 63 आदी हैं खेत की तैयारी तिल के लिए हलकी एवं दोमट भूम अच्छी होती हैं फिर भी यह फसल दोमट भूम से काली मिट्टी में भी उगाई जा सकती हैं खेत की पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से तथा बाद में दो तीन जुताई कल्टीवेटर या देशी हल से करके खेत में पाटा लगा कर भूलबूरा एवं संतल बना लेना चाहिए बीच की मात्रा एवं बूआई एक हेक्टेर खेत के लिए तीन से चार किलो ग्राम बीच परियाप्त होता है बीच जरित रोगों के बचाव के लिए दो दसमलो पांच ग्राम ठीरम या कैप्टान से एक किलो ग्राम बीच की दर से सोधन करके बूआई करनी चाहिए बूआई जून के अंतिम सता से जुलाई का दूसरा पकवारा माना जाता है बूआई कम गहराई पर करते हैं तिल की बूआई हलके पीछे लाइन से लाइन की दूरी 30 से 45 सेंटी मीटर पर रखनी चाहिए तिल की फसल के लिए खाद एवं उरोरक खाद एवं उरोरकों का प्रियोग भूम परिच्छन के आधार पर करना चाहिए 80 से 100 कुंटल सडी गोबर की खाद खेत तयारी केते समय आखरी जुताई में मिला देना चाहिए तथा 30 kg नत्रजन, 15 kg फास्फोरस एवं 15 kg पोटाज तथा 25 kg गंधक एक हेक्टेर में तत्ट के रूप में प्रियोग करना चाहिए नत्रजन की आधी मात्रा फास्फोरस पोटाज तथा गंधक की पूरी मात्रा बोवाई के समय तथा बच्ची हुई आधी नत्रजन की मात्रा पहली निरोई गुडाई के समय खड़ी फसल में देना चाहिए सिचाई, तिल वर्षा रित्की फसल होने के कारण सिचाई की आवसकता कम पड़ती है यदि वर्षा ना हो तो आवसकता नुसार सिचाई करनी चाहिए फसल में 50 से 70 सद्फलत होने पर एक सिचाई करना आवस्चक होता है खरपतवार नियंतर्ण, तिल की बुआई के 15 से 20 दिन के बाद पहली निराई गुडाई करके खेत को साफ रखना चाहिए दूसरी, 30 से 35 दिन बाद निराई गुडाई करते समय बिरली करण या थिनिंग करके पौधों की दूरी 10 से 12 सेंटी मीटर कर देनी चाहिए रसायन में एलाकलूर 50 EC 1.25 लीटर मात्रा, एक हेक्टेर की इदर से बुआई के बाद 2 से 3 दिन के अंदर भूई पर छिड़काव 700 से 800 लीटर पानी में मिला कर करना चाहिए रोग नियंतरण तिल की फसल में फिलोडी जुलसा रोग लगते हैं फिलोडी के नियंतरण हिट मिथाईल ओडी मेटान 25 EC 1 लीटर 600 से 800 लीटर पानी में मिला कर प्रती हेक्टेर की दर से छिड़काव करना चाहिए जुलसा की रोग थाम के लिए 3 किलोग्राम कापर आक्सी क्लोराइड या 2.5 किलोग्राम मैंको जेब एक हेक्टेर की दर से 700 से 800 लीटर पानी में घोल कर दो तीन बार में छिड़काव करना चाहिए तिल की फसल में कीट नियंत्रन तिल की फसल में पत्ती लपेटक एवं फली बेदक कीट लगते हैं इनकी रोग थाम के लिए क्यूनालफास 25 इजी 1.5 लीटर मात्रा या मिथाइल पैराथियान 2 प्रत्सत चूण 25 किलोग्राम एक हेक्टेर की दर से 600 से 700 लीटर पानी में मि कटाई एवं उपज तिल की पत्तियां पीली पढ़ने पर जब गिरने लगें तब समझना चाहिए कि फसल पक कर तयार हो गई है तब कटाई पेड सहित नीचे से करके बंडल बना कर रखना चाहिए जब फसल खूब सूख जावे तब डंडे से पीट कर दाना अलग कर लेन चाहिए तकनीकी तरीकों से खेती करने पर तिल की पैदावार सास से आठ कुंटल एक हेक्टेर में प्राप्त होती है धन्यवाद